Hello everyone, welcome back to my channel cook with Kafiya. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Afghani Mutton Malai seekh kebab की रेसिपी। ये जो है बहुत टेस्टी रेसिपी है और बहुत टेस्टी ये ग्रेवी के साथ बनके तैयार होती है और इसको बनाना बहुत आसान है। जूसी और क्रीमी सी ये रेसिपी है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने कुछ मसाले लिए हैं। तो 1 टीस्पून लिया है मैंने यहाँ पर गरम मसाला और 1.5 टीस्पून यहाँ पर ली है मैंने काली मिर्च का पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर लिया है नमक 1.5 टीस्पून और 1.5 टीस्पून लिया मैंने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च, 1 चम्मच लिया है मैंने यहाँ पर भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, आधा चम्मच मैंने यहाँ पर इलायची का पाउडर लिया है, 1 चम्मच चाट मसाला पाउडर। तो यहाँ पर जो है मैंने सारे मसाले ये ले लिए हैं एक साथ और इनको जो है पहले मैं इनके कबाब बनाऊँगी, इसलिए मैं रेड चिली का यूज़ कर रही हूँ। बाकी ग्रेवी में जो है रेड चिली बिल्कुल भी यूज़ नहीं होगी। और यहाँ पर जो है मसाले क्वांटिटी मैंने मटन के हिसाब से ली है, 1 kg मैंने मटन लिया है, इसलिए मैंने इतनी क्वांटिटी रखी है। अगर आप ज़्यादा कम कर रहे हो तो मसाले को भी ज़्यादा कम कर सकते हैं। फिर देखिए यहाँ पर ये मैंने मटन लिया है, इसको मैंने अच्छे से मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया है। आप चाहें तो बाहर से ही पिसवा सकते हैं। और मैंने इसको पीसने से पहले धो लिया था क्योंकि बाद में जो है इसके अंदर पानी भर जाता है। फिर मैंने यहाँ पर 2 बड़े साइज़ की प्याज ली है, इसको मैंने अच्छे से बारीक चॉप्ड कर लिया है। और यहाँ पर मैंने 7 से 8 हरी मिर्ची लेनी थी, इनको मैंने मिक्सर ग्राइंडर में दरदरा ग्राइंड कर लिया है। अब मैं ये दोनों चीज़ें इसमें ऐड कर दूँगी। और यहाँ पर जो है आप चिकन में भी बना सकते हैं इस कबाब को और बड़े गोश्त के में भी। मैंने लेकिन यहाँ पर मटन लिया है, आप कोई सा भी गोश्त यूज़ कर सकते हैं। फिर मैंने इसमें डाल दिए सारे मसाले और 2 बड़े चम्मच मैंने इसमें ऐड कर दिया लहसुन अदरक का पेस्ट। अब इन सारी चीज़ों को डालकर यहाँ पर मिक्स कर लेना है अच्छे से। और इसमें जो है 10% फ़ैट ये यूज़ किया है मैंने। अगर आपके गोश्त में जो है फ़ैट नहीं है तो आप इसमें ऑयल भी डाल सकते हैं 2 से 3 चम्मच, लेकिन इसमें मैंने फ़ैट भी यूज़ किया है तो इसलिए मैं इसमें ऑयल नहीं ऐड कर रही हूँ। अगर इसमें नहीं है तो आप इसमें ऑयल ऐड कर दें। लेकिन कबाब जब हम बनाते हैं तो थोड़ा सा फ़ैट वाला ही गोश्त लेते हैं, इससे जो है इसकी बाइंडिंग भी अच्छी आती है और कबाब का टेक्सचर भी। फिर देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ब्रेड क्रम्स। तो मैंने यहाँ पर जो है 3 से 4 ब्रेड को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है मिक्सर में और वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। इससे जो है इसकी बाइंडिंग अच्छी हो जाएगी। अगर आप ये नहीं डालना चाहते तो अंडा भी ऐड कर सकते हैं। अब देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। 15 मिनट के लिए इसको मैंने फ्रिज में रख दिया था और अब मैंने इसको निकाल लिया है। और मैंने ये स्टिक ली है, इससे जो है कबाब वगैरह बनते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप पेंसिल का ही पेन का यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए इसको हल्का सा पानी से ग्रीस करना है, स्टिक को हल्का सा हाथों पे लगाना है और जितने साइज़ में आप कबाब बनाना चाहते हो, जितनी क्वांटिटी में, उसके हिसाब से यहाँ से बैटर ले लेना है। यहाँ पर देखिए मैंने बैटर को जो है अच्छे से इस पर लगा दिया है और इसको हल्के हल्के से जैसे मैं यहाँ पर प्रेस कर रही हूँ इस तरीके से प्रेस कर लेना है और ये बहुत अच्छे से जो है कबाब बन के रेडी हो जाएंगे। ऊपर का और नीचे का जो सिरा होता है उनको थोड़ा सा मोटा ही रखना है और ज़्यादा मोटे भी नहीं करना कबाब को, वरना ये तलने के बाद जो है और ज़्यादा इनकी क्वांटिटी डबल हो जाती है, इसलिए थोड़ा पतला ही कबाब बनाएं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है कबाब बन के रेडी हो चुका है। मैं आपको यहाँ पर निकाल के दिखा रही हूँ। ये देखिए बहुत अच्छे से जो है कबाब बन गया है। अगर आपका कबाब थोड़ा सा फट रहा है तो आप उसमें थोड़ा सा बेसन भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने इसी तरीके से सारे कबाब बना के रख लिए हैं। अब मैं इनको फ्राई करूँगी।
तो फ्राई करने के लिए मैंने एक फ्राई पैन में लिया है ऑयल और इसको जो है मैं अच्छे से गर्म कर लिया है। अब एक एक करके सारे कबाब जो है इसमें रख देने हैं। जितने कबाब फ्राई पैन में आ जाए उसके हिसाब से इसमें रख दें। एक साथ इसमें ज़्यादा कबाब ऐड ना करें वरना ये टूट भी जाते हैं और सही से सिक भी नहीं पाते, इसलिए जितने आ रहे हैं उसके हिसाब से बस इसमें रख दें। तो यहाँ पर देखिए मैं इनको हल्की आंच में फ्राई कर रही हूँ, ज़्यादा तेज़ आंच नहीं कर रखी मैंने फ्राई पैन की, क्योंकि शुरू में जो है इसको हल्की आंच पे फ्राई करना होता है, फिर चाहे आप बाद में तेज़ भी कर सकते हैं। अब देखिए एक साइड से अच्छे से हो गया, मैं इसको दूसरी साइड टर्न कर रही हूँ। और अब चाहें तो आप आंच को तेज़ कर सकते हैं, क्योंकि पहले ये सॉफ्ट थे तो इसलिए मैंने इनको तेज़ आंच में नहीं सेका था, लेकिन अब ये थोड़े से हल्के से हो गए हैं तो इसलिए मैं तेज़ आंच कर रही हूँ, इनको सेक लूँगी। तो यहाँ पर देखिए सारे कबाब अच्छे से सिक गए हैं, मैं इनको निकाल लूँगी ऑयल में से। हल्के से सारा ऑयल स्क्वीज़ करके जो है इनको निकाल लेना है, बिल्कुल भी ये टूटने नहीं चाहिए। फिर मैंने ले लूँगी यहाँ पर एक कढ़ाई। तो कढ़ाई मैंने इतनी बड़ी ली है जितने बड़े इसमें सारे कबाब एडजस्ट होकर आ जाएँ और जितनी मैं ग्रेवी बनाऊँ वो भी आ जाए। और इसमें मैंने डाल दिया है 2 बड़े चम्मच तेल सरसों का और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ प्याज। तो मैंने यहाँ पर 2 बड़ी साइज़ की प्याज ली थी, उसको मैंने डाल दिया है। 10 से 20 मैंने यहाँ पर इसमें काजू ऐड किए हैं, वो भी मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब इन दोनों चीज़ों को डालकर अच्छे से फ्राई कर लेना है। इनका ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना, बस हल्का लाइट जब इसमें कलर आ जाए तो इसको निकाल लेना है। यहाँ पर देखिए इसका कलर अच्छा आ गया, मैं इसको निकाल लूँगी। तो ये देखिए प्याज भी मैंने निकाल ली है और इसके साथ ही मैंने यहाँ पर ली है मिर्चें। तो मैंने यहाँ पर ये 7 से 8 मिर्चें ली हैं। साथ ही मैंने एक कटोरी में ली है दही, तो ये मैंने 150 ग्राम दही ली है। और यहाँ पर मैंने ली है क्रीम, तो तकरीबन ये भी 150 ग्राम से ज़्यादा है, 200 ग्राम क्रीम है ये। मैंने उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और डाल दिया है और 1 चम्मच मैंने इसमें ऐड किया लहसुन अदरक। लहसुन अदरक को डालकर जो है इसको फ्राई कर लेना है। फिर इसमें ऐड करना है प्याज का और काजू का जो मैंने पेस्ट बना के तैयार किया था, उसमें मैंने हरी मिर्च डालकर इनका अच्छे से एक पेस्ट बना लिया है और वो मैं इस तेल में ऐड कर दूँगी। इसको तकरीबन 2 मिनट से ऐसे ही भून लेना है। और मैं यहाँ पर आपको दिखाती हूँ जो मसाले इसमें डालने हैं। तो 2 बड़े चम्मच लिया मैंने धनिया पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर 1 चम्मच लिया मैंने नमक, एक काली मिर्च का चम्मच लिया मैंने यहाँ पर पाउडर का, 1 चम्मच मैंने यहाँ पर भुना ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। तो ये सारा मैंने इसी पेस्ट में ऐड कर दिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है मसाला डालने के बाद। और इसको तकरीबन 2 मिनट तक और भून लेना है मसाला डालने के बाद। फिर इसमें ऐड करनी है दही। तो यहाँ पर जो मैंने दही रखी थी उसको मैंने अच्छे से फेंट लिया था और इसमें ऐड कर रही हूँ। ये ना तो खट्टी है ना ही मीठी है, प्लेन दही मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ और ताज़ी है ये बिल्कुल। इसको डालकर यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको जो है भून लेना है कुछ देर के लिए। और इसका जब ऑयल आ जाए पूरा ऊपर तो फिर इसमें ऐड कर देनी है क्रीम। तो यहाँ पर जो है सारी क्रीम ऐड नहीं करूँगी मैं, कुछ क्रीम बचा लूँगी बाद में डालने के लिए। तो मैंने आधी क्रीम डाल दी है, थोड़ी सी इसमें बचा ली है। अब क्रीम डालने के बाद जो है इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें जितना ही मसाला वगैरह है इसको डालकर यहाँ पर अच्छे से पका लेना है।
यहाँ पर देखिए मैंने इस पर लगा दी है लिड और इसको जो है तकरीबन 10 मिनट ऐसे ही पका लेना है हल्की आंच पे। और यहाँ पर देखिए 10 मिनट बाद मैंने ये लिड हटा दी है और इसको मैं अब अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा ऑयल जो है अच्छे से सेपरेट हो गया है, लेकिन ग्रेवी जो है बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो रही है। तो मैंने इसमें ऐड कर दिया 1 कटोरी दूध। अगर आपको ग्रेवी गाढ़ी लग रही है तो आप इसमें दूध ऐड कर सकते हैं। पानी से जो है इसका टेक्सचर थोड़ा सा ख़राब हो जाता है। अगर आपको करना है तो आप पानी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन दूध से बहुत क्रीमी टेस्ट आता है इसका, तो इसलिए मैंने 1 कटोरी दूध ऐड किया है। अगर आपको गाढ़ी ग्रेवी चाहिए तो आप इसमें दूध ऐड ना करें। फिर देखिए यहाँ पर इसको डालकर दूध को अच्छे से मिक्स कर लेना है और ग्रेवी का टेक्सचर आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा पतला हो गया है। यहाँ पर ये अच्छे से बन भी गई है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कबाब। तो सारे कबाब जो हैं इसमें एक साथ ऐड कर देने हैं। और यहाँ पर इसलिए मैंने बर्तन बड़ा रखने को बोला था क्योंकि ये कबाब जो है ज़्यादा क्वांटिटी में होते हैं, इसलिए बर्तन बड़ा चाहिए होता है क्योंकि टूटने लगते हैं, तो इसलिए बर्तन बड़ा लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सारे कबाब जो है ग्रेवी में ऐड कर दिए हैं। अब इसको मिक्स कर लेना है और इस पर लिड लगाकर इसको 5 से 10 मिनट पका लेना है ताकि इन कबाब का टेस्ट जो है ग्रेवी में अच्छे से पक जाए और इसका टेस्ट भी अच्छा आ जाए। साथ ही इसमें ऐड करनी है कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी इसमें ज़रूर ऐड करें, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो मैंने इसको हल्का सा तवे पे रोस्ट करके ही ऐड कर रही हूँ मैं इसमें, खुशबू बहुत अच्छी आती है और टेस्ट भी। अब इसको डालकर यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको जो है कुछ देर पका लेना है। और यहाँ पर आप ग्रेवी का टेक्सचर भी देखिए, पहले जितना पतला था थोड़ा पक पक के गाढ़ा हो गया है, इसलिए मैंने थोड़ा इसको पतला कर दिया था पहले। और जितना आपको थिन ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से आप इसको रख सकते हैं। मुझे थोड़ी सी यहाँ पर गाढ़ी भी चाहिए, हल्के से पतली भी। तो मैंने सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। इस पर लिड लगानी है, इसको कुछ देर पका लेना है। यहाँ पर देखिए मैंने इसकी लिड हटा दी है और इसको मैंने 10 मिनट पकाया तकरीबन। और ये सारा ऑयल इनने अच्छे से रिलीज़ कर दिया और इसका आप कलर भी देख सकते हैं, बहुत प्यारा इसका कलर आया है। ग्रेवी का टेक्सचर भी बहुत अच्छे से हो गया और ये अब जो है पक्का रेडी हो चुके हैं। ऊपर से मैं इसमें गार्निश कर रही हूँ धनिया, तो धनिया से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, इसलिए इस पर ज़रूर ऐड करें धनिया। और धनिया डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लें। यहाँ पर ध्यान रहे कबाब जो है बिल्कुल भी टूटे ना। साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी जो मैंने क्रीम बचा कर रखी थी वो। तो क्रीम को जो है इस तरीके से डालने से इसका लुक बहुत प्यारा आता है, प्रेजेंटेशन भी बहुत अच्छी लगती है देखने में और एक अलग ही टाइप की डिश बन जाती है अगर आप इस तरीके से डालेंगे। और खाने में इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है अगर आप इस तरीके से क्रीम को लास्ट में डालेंगे तो। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। एक बार इस डिश को बनाकर ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएं आपको रेसिपी कैसे लगी। और आपने इसको ट्राई किया है नहीं या चिकन में आपने इसको ट्राई किया है मटन में, तो मुझे ज़रूर बताएं कमेंट में। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में न्यू टेस्टी रेसिपीज़ के साथ। Thanks for watching this video.